Hey guys welcome to Resource Point this is Rishika और आज अभी हम लोग फिर से एक इस टॉपिक पे बात करने वाले हैं और यहाँ पे हम लोग बात करेंगे विमेन एम्पावरमेंट की। बात ये होगी विमेन एम्पावरमेंट की, लेकिन आप लोग के बहुत सारे मेल्स आते हैं, बहुत सारे कमेंट आते हैं, मुझे मैसेजेस आते हैं, जितनी भी फीमेल है, चाहे वो आप लोग गर्ल हो, यानी कि मैरिड हो, अनमैरिड हो, किसी भी एज में हो, किसी भी कंडीशन में हो, या फिर किसी भी कम्युनिटी से आप बिलोंग करते हो, आपके पास कितने रिसोर्सेज हैं, आप कहाँ से बिलोंग करते हो, कैसे बिलोंग करते हो, ये सारी चीज़ों को हम लोग यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। बहुत सारी लड़कियाँ मेरे साथ, मेरे पास मेल करती हैं, मुझे अपने प्रॉब्लम्स के बारे में बताती हैं, लेकिन मैं एक एक को रिप्लाई करके उनके बारे में बात करने से बेटर मैं ये समझती हूँ कि मैं आपको एक हॉलिस्टिक अप्रोच के साथ यहाँ पे एक वीडियो प्रोवाइड करूँ। यहाँ पे हम लोग बात करेंगे, एक जनरल टॉक होगा, मैं आपको कुछ ऐसे सेलिब्रिटीज़ के बारे में बताऊंगी, ये सेलिब्रिटीज़ ही है, उससे ज़्यादा कम तो कह भी नहीं सकते, और ये इतना शानदार तरीके से काम करके निकलते हैं जिनका हम लोग को आज के डेट में रिजल्ट देखने को मिलता है। हम लोग इनकी सक्सेस के बारे में बात करते हैं कि ये आज के डेट में यहाँ पे है, वहाँ पे है, ये IAS officer है, वो IAS officer है, बस इनकी सक्सेस हमें दिखती है, बट द एक्चुअली कि इन्होंने कितना हार्ड वर्क किया वो सारी चीज़ें हमें नज़र नहीं आती है, शायद हम उन्हें देखते भी नहीं है। ये किस परिस्थिति से निकल कर यहाँ तक पहुँची है, इनके बारे में भी हम लोग नहीं सोच पाते हैं। तो मैं वही सारी कुछ बात करूँगी, कुछ आपके जितने भी क्वेरीज़ है, जो भी प्रॉब्लम है, जिस सिचुएशन में आप लोग अभी हो, उस हिसाब से मैं बात करना चाहूँगी। हाँ, ये थोड़ा सा वीडियो सिर्फ गर्ल्स के लिए हो सकता है, but it's not restricted for the boys, आप लोग को रिस्ट्रिक्ट नहीं किया जा रहा, आप लोग भी ज़रूर देख सकते हो कि आज की डेट में एक सोसाइटी था हमारा जिसको पैट्रियार्कल सोसाइटी कहते थे, आज भी कहते हैं। बहुत सारे ऐसे जगह है आज के डेट में जहाँ पे पुरुष प्रधान देश तो हमारा है ही, लेकिन कोई कोई ऐसे भी स्टेट है जहाँ पे पुरुष प्रधान राज्य भी कहा जाता है। तो वहाँ पे आप लोग को थोड़ा फाइट करना होगा, कैसे अपनी रिकॉग्निशंस बनानी है, कैसे अपनी पहचान बनानी है, इसके लिए आप लोग को थोड़ा हटके, थोड़ा अलग और थोड़ा मेहनत तो करना ही होगा। उसके अलावा और कोई आपके पास अल्टरनेटिव है भी नहीं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अगर आप लोग सच में IAS officer बनना चाहते हैं तो प्लीज़ इस वीडियो को अंत तक देखिएगा। जो भी महिलाएं मेरे साथ हमारे चैनल पे जुड़ी हुई हैं तो उन लोगों के लिए स्पेशली है, लेकिन और भी अगर कोई न्यू व्यूअर्स अगर मुझे देख रहे हैं, मुझे सुन रहे हैं, इस वीडियो को अगर देख रहे हैं तो ज़रूर यहाँ पे आप लोग लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। आप लोग को कुछ ना कुछ मोटिवेशन ज़रूर मिलेगा, कुछ ना कुछ आप सीख कर ज़रूर जाओगे। और इस चीज़ को आपको जहन में भी इंक्लूड करना है, अपने अंदर भी इंक्लूड करना है, ठीक है। और मुझे ऐसा लगता है कि आपकी जो मैक्सिमम प्रॉब्लम है वो कहीं ना कहीं शॉर्ट आउट होगी। आप लोग अपने लाइफ में जो भी प्रॉब्लम चल रहे हैं ना, उसको कहीं ना कहीं उसके लिए सोल्यूशन निकाल के लाओगे। हर किसी की प्रॉब्लम में, हर किसी के लाइफ में कोई ना कोई प्रॉब्लम ज़रूर होता है। कोई भी बंदा या बंदी इस लाइफ में आपको ऐसा नहीं देखने को मिलेगा जो कि बिल्कुल मस्त है। अगर वो आपको मस्त दिख रहा है तो वो दिखा रहा है इसलिए आपको दिख रहा है, एक्चुअली वो है नहीं, ठीक है।
यहाँ पे मैं बात करूँगी टॉपर्स के बारे में, जैसे ये ईरा सेगल है, टीना दाबी है, अनु कुमारी है और ये है हमारी सृष्टि देशमुख। तो हर एक डिफरेंट डिफरेंट फील्ड से ये बिलोंग करती है। इनकी सिचुएशन कंडीशन के बारे में देखेंगे, इनके मार्कशीट के बारे में भी देखेंगे, इनकी पॉजिटिव और नेगेटिव पॉइंट के बारे में भी देखेंगे कि इन्होंने कहाँ पे कितना मेहनत किया और इनकी मार्कशीट को देखकर आप लोग भी एनालाइज कर सकते हो। बेटर तरीके के खुद को ऑब्जर्व कीजिए। इनको ऑब्जर्व करना तो नहीं है, इनसे कुछ लेसन ज़रूर लेना है, लेकिन ऑब्जर्व और एनालाइज खुद को करना है कि आप कहाँ पर एग्जिस्ट कर रहे हो और आपको और कितना मेहनत करना है, कहाँ मेहनत करना है, ठीक है। मैं सिर्फ टॉपर्स के बारे में बात नहीं करूंगी, कुछ ऐसी भी महिलाएं हैं जो टॉपर्स नहीं है लेकिन हाँ यूपीएससी एग्ज़ाम को क्लियर करके अपना एक मुकाम हासिल की है और एक सेट की है एग्जाम्पल हमारे सोसाइटी में, तो उनसे भी कुछ सीखने को मिलेगा। और आप लोग जिस भी सिचुएशन में हो, हर एक सिचुएशन की मैं बात करने वाली हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं ये लेसन और एक एक करके सबके बारे में देखते हैं। सबसे पहले हम लोग बात करते हैं ईरा सेगल के बारे में, जो कि रैंक वन है। अब ये रैंक वन तो है, हम लोग देख लेते हैं कि हाँ ठीक है रैंक वन है, लेकिन इनके पीछे ये देखिए कि अगर आप लोग फिजिकली डिसेबल्ड है तो इसका मतलब ये नहीं है कि आप कुछ नहीं कर सकते या फिर आपके पास जो है अपॉर्चुनिटी लिमिट हो जाती है। नो, नेवर। अगर आप फिजिकली डिसेबल्ड हो, किसी भी तरीके का डिसेबल्ड हो, ये भी मैम डिसेबल्ड थी, लेकिन आप ये सोचिए कि आज की डेट में ये फर्स्ट रैंक में है, कैटेगरी में इंक्लूड है, ये अपने कैटेगरी में ये अपना जो है उसको इस्तेमाल करके ज़रूर ये एग्ज़ाम क्लियर कर सकती है, नो डाउट। बट ये रैंक वन है, जहाँ पे हम लोग कैटेगरी की बात नहीं करते हैं, जहाँ पे हम लोग किसी भी चीज़ की बात नहीं करते हैं, बस एक चीज़ की बात करते हैं कि अगर आप में किसी भी चीज़ की कमी है ना, उसको आप साइड में रखो। अगर आपके पास भगवान ने किसी चीज़ की कमी दी है तो उसके साथ साथ आपको पॉजिटिव पॉइंट भी मिलता है, एक यूनिक टैलेंट मिलता है जो हर एक इंसान में। मैं हमेशा इस चीज़ पे फोकस करवाती हूँ आप लोग को कि आप लोग अपने कमियों को देखकर बैठ जाते हो और डीमोरलाइज होते हो और उसी को लेकर रोते हो, बट क्यों नहीं आप लोग उसकी जगह जो है उस टाइम को ऐसे यूटिलाइज़ करो कि आप लोग अपने अंदर टैलेंट को ढूंढो, उस टैलेंट को ढूंढो और उस पर वर्क करना शुरू कर दो। हर के पास कोई ना कोई पॉजिटिव और नेगेटिव पॉइंट होता है। अगर ये ईरा सेगल भी आज की डेट में ये सोच के बैठ जाती कि वो फिजिकली डिसेबल्ड है, इनको देखकर आप लोग को लग रहा होगा छोटी सी है, शॉर्ट हाइट की है, बट आप इनके चेहरे पे जब कॉन्फिडेंस देखोगे, जब इनकी कोई भी आप वीडियो लेक्चर देखोगे यूट्यूब में, आपको एक देखने को मिलेगा कि इनका किस तरीके से कैसे ये बोलती है और कितना इंस्पायर्ड हो गए आप। इनके एक भी वीडियो आप ज़रूर देखिएगा कि इनके बोलने का तरीका, इनके कॉन्फिडेंस में कभी भी आपको कमी नहीं देखने को मिलेगा, ठीक है। तो मैं यही कहना चाहती हूँ कि जितनी भी लड़कियाँ मेरी वीडियो देख रहे हैं या फिर जो भी यहाँ पे लड़के भी वीडियो देख रहे हैं, अगर आप लोग फिजिकली डिसेबल्ड हो तो आप लोग को कोई भी नहीं रोक सकता सिवाय आपकी थॉट। आपको अपनी थॉट को चेंज करना होगा। अगर आप अपने आप को कमी देखते हो तो दुनिया भी आपको कमी के नज़र से ही देखेगी, लेकिन आपको भगवान ने भेजा है इस अर्थ में और आपकी जो भी ख्वाहिश है, मैं यहाँ पे सिर्फ यूपीएससी की ही बात नहीं कर रही हूँ, आप अगर किसी और फील्ड में भी आगे बढ़ना चाहते हो तो मैं ये नहीं सोचती कि आपकी ये फिज़िकली जो डिसेबल्ड है वो आपको कहीं भी बैरियर होनी चाहिए, बिल्कुल बैरियर नहीं होनी चाहिए। बस हाँ, मैं ये चीज़ ज़रूर कहना चाहूँगी कि आप लोग को जो है ना थोड़ा ज़्यादा मेहनत करना पड़ेगा। ज़्यादा मेहनत इन द सेंस कि आपको हट के मेहनत करना पड़ेगा ना, क्योंकि आप अलग हो।
एकदम से आप यहाँ पे आप सोचो कि हर एक कॉमन मैन की तरह नहीं हो, आप लोग एकदम अलग पर्सनालिटी के हो, तो अपने अलग पर्सनालिटी को अलग तरीके से क्यों नहीं इस्तेमाल करें, क्यों नहीं उसको और निखार के लाए, है कि नहीं? तो इस सिचुएशन में भी आप देख सकते हो कि ये फर्स्ट रैंक में है। ऐसा नहीं है कि ये अचानक से फर्स्ट रैंक में आ गई, इन्होंने बाकायदा बीटेक किया, उसके बाद इन्होंने एमबीए किया, फिर बहुत अच्छे एक प्राइवेट कंपनी में ये जॉब भी कर रही थी, एक हैंडसम सैलरी के साथ ये जॉब कर रही थी, बट फिर भी उसके बाद जो है इन्होंने यहाँ पे यूपीएससी का एग्ज़ाम दिया। पिछले चार साल से ये एग्ज़ाम दे रही थी और चारों साल इनका मेरिट लिस्ट में नाम आ रहा था और इनको आईआरएस मिल रहा था, ठीक है। लेकिन फिर भी ये इनका जो, जो भी डिसेबल्ड था ये आईएएस के लिए फिक्स फिट हो रही थी, लेकिन लास्ट अटेम्प्ट में, लास्ट अटेम्प्ट तो नहीं था, चौथे अटेम्प्ट में जो कि 2014 में इन्होंने दिया था, तो उस समय ये फर्स्ट रैंक में आ पाई। तो कैसे आ पाई? क्योंकि अगर ये चाहती तो पहली बार छोड़ चुकी थी, छोड़ चुकी होती, क्योंकि इनको बहुत ज़्यादा कोर्ट केस लड़ना पड़ा था, इनको कोई भी जो है पोस्ट अलॉट नहीं हो रहा था, इनको बहुत सारे प्रॉब्लम से गुजरना पड़ रहा था, बट ये फ़ाइट की, अपने लिए फ़ाइट की। वैसे ही आपको भी फाइट करना होगा। हर लड़कियों को अगर आपको आगे आना है, अपना नाम बनाना है, अपनी कुछ रिकॉग्निशंस सोसाइटी में लेकर आना है, तो फिर आपको भी फाइट करना होगा, थोड़ा तो लड़ना होगा, बिना लड़े आप आगे नहीं बढ़ सकते, हमारा सोसाइटी ये बात करता है। अब आते हैं नेक्स्ट, इनके बाद ही 2015 में टीना दाबी। टीना दाबी के अगर मैं बारे में बात करूं तो ये यंगेस्ट IAS officer मानी जाती है और वो भी ये सबसे बड़ी बात है कि ये एससी कम्युनिटी से है। अभी हम लोग फिजिकली डिसेबल्ड देखें और यहाँ पे हम लोग देखते हैं वीकर सेक्शन। कहने के लिए हमारे समाज में वीकर सेक्शन के नाम से जाना जाता है, ठीक है। लेकिन वही चीज़ें मैं कहती हूँ कि हमारे समाज में schedule caste, schedule tribes, women को वीकर सेक्शन की कैटेगरी में रखा गया है, लेकिन ये तब तक उस कैटेगरी में रखा जाएगा ना जब तक हम उनको मानेंगे। जिस दिन हम फीमेल उस चीज़ को मानना इनकार कर देंगे और हम अपनी एक स्टैंडर्ड को बढ़ाएंगे, स्टैंडर्ड अगर मैं एकदम लेमैन लैंग्वेज में बोलूँ तो औकात, हमें अपना औकात चेंज करना होता है। जैसे हम लोग जन्म लिए हैं, अगर उसी औकात में अगर हम लोग मर जाते तो ये हमारी गलती होती है। हमें भगवान जी यहाँ पे एक अपॉर्चुनिटी देते हैं, इस लाइफ में एक अपॉर्चुनिटी आपको मिलता है। ये लाइफ क्या है, एक अपॉर्चुनिटी है कि आप अपने औकात को चेंज करो, आप अपने खुद को चेंज करो, आप अपनी पहचान बनाओ, चाहे आप किसी भी कम्युनिटी से क्यों नहीं आते हो। रिजर्वेशन जो दिया जाता है इन सारे कम्युनिटी वाले लोगों को, तो वो एक हद तक आप इस्तेमाल कर सकते हो, लेकिन रिजर्वेशन को भी आप ब्रेक करो और यहाँ पे देखो टॉप कर गई है। यंगेस्ट IAS officer इनको कहा जाता है। इनकी पॉजिटिव पॉइंट क्या है ये आप ये कर सकते हो। अगर कोई भी लड़कियाँ जो ट्वेल्थ में है, अगर वो मेरी वीडियो देख रही है या फिर अपनी ग्रेजुएशन की बहुत सारे ऐसी होती है जो मेडिकल की या फिर इंजीनियरिंग की तैयारी कर रही है, अगर आप वहाँ पे कोई कॉमन सब्जेक्ट में भी अगर आप लोग ग्रेजुएशन करना चाहते हो, ऑनर्स करना चाहते हो किसी भी सब्जेक्ट से, तो एक बड़ी बात आप ये कर सकते हो, जैसे टीना दाबी ने किया कि वो ऑनर्स की थी पॉल साइंस से और वही उनका ऑप्शनल सब्जेक्ट भी था, तो काफ़ी आपको हेल्प मिलेगा क्योंकि यूपीएससी में जो ऑप्शनल सब्जेक्ट से क्वेश्चंस आते हैं वो ग्रेजुएशन लेवल के ही आते हैं, तो आपको उस हद तक जाकर, उस हाइट तक जाकर पढ़ना होगा। तो क्यों ना ग्रेजुएशन में भी आप लोग वही सब्जेक्ट लेकर पढ़ लो।
तो ये आपका काम आसान कर देगा। इन्होंने इनकी इंटरव्यू जब आप देखोगे तो ये पिछले पाँच साल से तैयारी कर रही थी। फर्स्ट अटेम्प्ट में इन्होंने क्लियर किया है, first attempt first rank, which is अपने आप में ही बहुत बड़ा एक उपलब्धि है, अचीवमेंट है। कोई सोचता भी नहीं होगा ऐसा जो ये कर गुजरी है कि नहीं। लेकिन आप ये सोचो, आपको इनकी सक्सेस दिखती है, आपको इनकी खूबसूरती दिखती होगी, आपको इनका जो काम करने का तरीका है, बहुत ये फेमस हुई अभी कोविड नाइन्टीन में भी। भीलवाड़ा मॉडल जो है बहुत ज़्यादा राजस्थान में, ये भीलवाड़ा में अभी पोस्टेड है, तो इनके बारे में बहुत चर्चित होता है। लेकिन ये आप सोचो कि ये पिछले पाँच साल, पाँच साल इन्होंने अपना इन्वेस्ट किया है, वेस्ट नहीं किया, इन्वेस्ट किया। तो इतने बड़े मुकाम तक पहुंचने के लिए आपको पाँच छः साल तो लगना ही होगा। आप लोग एक साल में, दो साल में टायर्ड हो जाते हो। मुझे का, काफ़ी लड़कियों की मेल आती है कि मैम दो साल से तैयारी कर रही हूँ, तीन साल से तैयारी कर रही हूँ, प्रीलिम्स भी क्लियर नहीं हो रहा। नो इशू, प्रीलिम्स भी क्लियर नहीं हो रहा है। सबसे बड़ी इशू ये है कि आप बैठ के ये एनालाइज करो कि आपकी प्रीलिम्स क्यों नहीं क्लियर हो रही है, क्योंकि मैं आपको नहीं बता पाऊँगी या फिर आपकी मम्मी, आपके पापा, आपके भाई बहन आपको नहीं बता पाएंगे। ये सिर्फ आप खुद को बता पाओगे कि आप एग्जाम क्यों नहीं क्लियर कर पा रहे हो, कहाँ आप लैक कर रहे हो। ये आपको खुद को ऑब्जर्व करना होगा, खुद को एनालाइज करना होगा। फाइन। तो पाँच साल अगर आपका जा रहा है, इन्होंने इलेवन, ट्वेल्व और ग्रेजुएशन के तीन साल, तीनों साल को ये मिला के कहती है कि ये पूरी तरीके से यूपीएससी के ही तैयारी में जुटी हुई थी। साथ ही साथ जो है ग्रेजुएशन के बाद एक साल, क्योंकि इनका 21 इयर्स पूरा नहीं हो रहा था, तो एक साल और ये ली थी। तो आप लोग समझ सकते हो कि कितनी लंबी समय से ये तैयारी कर रही थी और इसका इनको फल मिला, वो भी रैंक वन में। तो बात तो यहाँ तक हो गया, लेकिन अब थोड़ा मार्क्स में भी देख लेते हैं कि काफ़ी अच्छा मार्क्स इन्होंने लाया। देखिए टोटल मार्क्स आप लोगों को देखने को मिलेगा कि 2025 मार्क्स का पूरा पेपर होता है, यानी कि मेंस और इंटरव्यू को मिला के। ऐसे पेपर में 250 में से 145 मार्क्स आए, जो कि अच्छा है। 250 में आप जी एस वन में देखोगे 119 है, फिर जी एस टू में इनका 84 है, जो कि थोड़ा कम है। जी एस थ्री में आप देखो 111 है, जो कि बहुत ही अच्छा है, इतना ला पाना अपने आप में। G S two, G S three में आप देखते हो कि ज़्यादा मार्क्स नहीं आते, हंड्रेड से ऊपर आ गया तो आप बहुत महान हो जाते, लेकिन ये एक सौ ग्यारह मार्क्स लेकर आइए। जी एस फोर में वन हंड्रेड टेन है, which is on an average ये आप माना जाता है। इनका पॉल साइंस था, जिसमें कि इनका मार्क्स आप देख सकते हो बहुत ही उमदा है। ए, आप यहाँ पे इंटरव्यू में भी देख सकते हो कि बहुत ही बेहतरीन मार्क्स लेकर आई है 195। टोटल इनका वन थाउजेंड सिक्सटी थ्री मार्क्स था, जो कि यहाँ पे 52% कहा जाता है। तो ये आप लोग सोच सकते हो कि अगर आप लोग अभी ग्रेजुएशन में हो या फिर इलेवन ट्वेल्थ में हो तो भी आप अपने प्रिपरेशन को स्टार्ट कर सकते हो। लेकिन एक चीज़ है कि आपको फोकस्ड होना होगा, कभी भी अपने एम से डाइवर्ट मत होइए। जिस दिन आप डाइवर्ट हो जाएंगे, जिस दिन आपको लगेगा कि छोड़ देना चाहिए, तो फिर आपको याद रख करना है कि अगर आप छोड़ दोगे तो आप कॉमन गर्ल की तरह ही काउंट होंगे। लेकिन सक्सेसफुल और अनसक्सेसफुल पर्सन में एक ही डिफरेंस होता है कि सक्सेसफुल पर्सन कभी भी अपने एम को छोड़ते नहीं है, कभी भी अपने पाथ से डेविएट होते नहीं है, फोकस्ड उनका होता है लगातार, चाहे वो कितना साल क्यों ना लगे। फाइन। अब आते हैं दूसरी फीमेल के बारे में बात करते हैं, जो महिलाएं यहाँ पे मैरिड हैं, शादीशुदा हैं, साथ ही मदर भी है और साथ ही साथ उनके पास लेस नंबर ऑफ अटेम्प्ट है, तो भी वो एग्ज़ाम क्रैक कर सकते हैं। एग्जाम्पल सेट कुमारी के द्वारा। अनु कुमारी जो कि आप देखोगे 2017 की रैंक टू थी, फीमेल में ये टॉपर थी।
ठीक है? तो ये एक मैरिड वुमेन भी थी, साथ में इनका बेबी भी था और साथ में ये लंबे समय से जॉब कर रही थी प्राइवेट सेक्टर में थी, इनकी कुछ फाइनेंशियल स्टेबिलिटी के कारण जो है इन स्टेबिलिटी के कारण ये जॉब नहीं छोड़ पा रही थी, लेकिन जिस समय इनको लगा कि सारी चीज़ें हो गई है ठीक, इनकी पूरी नीड पूरी हो गई, तो फिर ये पैशन के पीछे भाग पड़ी। लेकिन जब ये पैशन के पीछे भागी तो इनके पास अटैम्प्ट बहुत कम थे, नॉर्मली छः अटैम्प्ट दिए जाते हैं, लेकिन इनके पास बस दो तीन अटैम्प्ट ही बचे हुए थे। अब ये आप सोचिए कि जब छः अटैम्प्ट होता है तो हम लोग डरते रहते हैं कि पता नहीं दो अटैम्प्ट चला गया, तीन अटैम्प्ट चला गया, लेकिन आप सोचिए कि इनके पास खुद ही तीन अटैम्प्ट बचे हुए थे, दो अटैम्प्ट या तीन अटैम्प्ट बचे हुए थे, उसी में इन्होंने फाइट किया। तो इस टाइप की ना जिगर चाहिए, इस टाइप का ना आपको अपने ऊपर कॉन्फिडेंट चाहिए। अब इनका मार्कशीट भी आप देख सकते अच्छा लगेगा। इससे में आप देखिए बहुत अच्छा मार्क्स लेकर आई है 153। अब जी एस वन में भी 102 है, जी एस टू में 129 है, जी एस थ्री में आप देख सकते हो 134 है, जो कि बहुत ही हाईएस्ट लगता है। इतना हाई, इतना ज़्यादा मार्क्स पता नहीं आ, कभी मैं देखी नहीं हूँ किसी भी टॉपर का, बट ये one of the highest marks माना जाता है G S two G S three में इतना ज़्यादा मार्क्स लाना, ठीक है। जी एस फोर में आप देखो 101 है और सोशोलॉजी इनका ऑप्शनल था जिसमें भी इनका मार्क्स बहुत अच्छा था। इंटरव्यू में आप देखोगे 187 है, जो कि अगेन बहुत बहुत ही शानदार है और इनका आप टोटल फाइनल टोटल मार्क्स देख सकते हो 1124 है, जो कि बहुत ही ज़्यादा माना जाता है, है कि नहीं। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कि आपको यहाँ मान लो और मान लो, बस ठानना होता है, अपने ऊपर विश्वास करना होता है और चीज़ों को कॉम्प्रोमाइज़ करते हुए आपको मानना होता है और चलना होता है अपने पथ पे। तो ये होता है, देखिए आप विमेन भी, अगर आप मैरिड विमेन है, मदर है और आपके पास कम नंबर ऑफ़ अटेम्प्ट्स है तो भी आप कर सकते हो। उसके अलावा बात करते हैं कि अगर आप कोई मल्टीपल डिसऑर्डर्स है या फिर बहुत सारे डिजीज़ेज़ है, आपको उस तरीके से गुजर रहे हो, तो भी आपको कोई भी चीज़ आपको रोक नहीं सकती अगर आपने ठान लिया है तो। ये है सौम्या पांडे, जो कि 2017 की ही है। इनका भी आप लोग देख सकते हो अंडर टेन रैंक था इनका, I think nine rank था इनका। तो इनको बहुत सारा डिसऑर्डर भी है, इनको काफ़ी डिजीज़ भी थी और इवन इन ये बताती है कि मेंस के पहले भी इनको काफ़ी हाई फीवर भी था और फीवर में ही इन्होंने जो है इंजेक्शन ले लेकर जो है G S two G S three की पेपर लिखी थी। तो आप सोच सकते हो कि आपको कुछ भी नहीं रोक सकता अगर आप एकदम दिल से ये ठान लो कि आपको अगर वो काम करना है, एक जुनून होना चाहिए, एक लग्न होना चाहिए, अगर वो आपके पास है ना तो आपको फिर इस दुनिया की कोई ताकत नहीं रोक सकती। इनको बहुत तरीके की प्रॉब्लम भी है, ये बताती है कि इनको सुनने में थोड़ा प्रॉब्लम है, इनके कान में कुछ डिफेक्ट था और बचपन में इनको कुछ और भी कुछ डिफेक्ट था, तो इसके वजह भी, इसके कारण भी इस चीज़ को ये इग्नोर की, लेकिन इनके पास जो स्ट्रेंथ था उसके कारण ये चलती बनी और आगे बढ़ती गई। इनका भी थोड़ा सा आप देख सकते हो, इनका मैं यहाँ पे मार्कशीट इसलिए दिखाना चाहती हूँ क्योंकि ये देखिए आप लोग एसए में 160 मार्क्स भी ला सकते हैं।
160 मार्क्स जो कि बहुत ही अच्छा मार्क्स है। आप यहाँ पे अगर इतना आप देखते हो ऑन एन एवरेज जो है 130 के अराउंड जो है सारे टॉपर्स को जाता है, लेकिन आप 30 मार्क्स का अगर यहाँ पे आप जंप कर लेते हो, 30 marks, 30 marks is a huge, आप यहाँ पे बहुत अच्छा मार्क्स ला सकते हो। तो यहाँ पे आप देखो कि इनका सबसे पहला यहाँ पे, उसके अलावा भी ये यहाँ नहीं रुकी, आप लोग जी एस थ्री में इनका देख सकते हो 145, जो कि अगेन हाईएस्ट है, अनु कुमारी मैम से भी ज़्यादा इनका मार्क्स है। तो आप लोग देख सकते हो कि कितना ज़्यादा मार्क्स है, 145 है। आप लोग भी कुछ इस तरीके का ज़रूर लिख सकते हो, कुछ अपना क्रिएटिविटी ज़रूर दिखा सकते हो कि आपको यहाँ पे मार्क्स अच्छे आएंगे। G S one, G S two, G S three में इनका जो है शानदार मार्क्स था। जी एस फोर में ऑन एन एवरेज यहाँ पे एथिक्स में 111 ही है। लॉ इनका ऑप्शनल पेपर था और इन्होंने ग्रेजुएशन भी लॉ से की थी। 143, 144 which is very good. और पर्सनालिटी टेस्ट में भी इनका लगभग ठीक ही था, 165 है, ठीक है, ऑन एन एवरेज मार्क्स है, लेकिन टोटल आप देख सकते हो 1108 है। तो इनका यहाँ पे प्लस पॉइंट क्या था, इससे था, और साथ ही साथ G S two, G S three काफ़ी शानदार तरीके से इन्होंने लिखा है कि नहीं। अब आते हैं, अगर आप इंजीनियरिंग में हो, अगर जो भी लड़कियां मेरी इस वीडियो को देख रहे हैं जो कि अभी इंजीनियरिंग आप कर रहे हो, चाहे किसी भी साल में हो, या फिर अगर आप इंजीनियरिंग में जा चुके हो, कॉलेज में जा चुके हो, इंजीनियरिंग कॉलेज में, और 4 साल अभी आपके पास बाकी है, तो प्लीज़ आप इनको फॉलो कर सकते हैं। ये है सृष्टि जयंत देशमुख, जो कि 2018 की रैंक 5 होल्डर है और फीमेल में ये टॉपर थी, ठीक है। तो इनसे आप सीख सकते हो कि 4 साल जो इंजीनियरिंग में, जिसमें खास हम लोग कुछ करते नहीं है, सिर्फ मस्ती करते हैं और वन नाइट स्टडी के थ्रू जो है सारे सेमेस्टर को क्लियर करते जाते हैं। ओके, पढ़ना बहुत ज़्यादा होता है, टेस्ट होता है, वहाँ पे सारे प्रैक्टिकल्स होते हैं, वाइवा होते हैं, सारी चीज़ें होती है, लेकिन उसके अलावा भी मस्ती धूमधाम से होती है। इन्होंने अपने 4 साल में मस्ती नहीं किया होगा, ये 4 साल को इतने अच्छे तरीके से यूटिलाइज़ की है कि यहाँ पे इनका एग्ज़ाम जैसे ही ये इंजीनियरिंग कंप्लीट की, और ये बताती है कि जब इनका 8 सेमेस्टर था उसके 2 महीने बाद ही जो है इनका प्रीलिम्स था, और प्रीलिम्स के लिए इनको ज़्यादा टाइम नहीं मिला था, बट फिर भी ये प्रीलिम्स क्लियर कर गई। तो आप समझ सकते हो कि अगर आप कॉलेज में हो, चाहे आप इंजीनियरिंग कॉलेज में हो, मेडिकल कॉलेज में हो, या फिर आप लोग ग्रेजुएशन के कॉलेज में हो, कॉलेज में हो तो आप इनसे ज़रूर शिक्षा ले सकते हो, इनको ज़रूर अपना जो है एक रोल मॉडल बना सकते हो। और कॉलेज के टाइम को आप ऐसे ही मस्ती करके मत उठा उड़ा दो, क्योंकि एक बार कॉलेज के टाइम को जो 3 साल 4 साल होता है, क्योंकि एकेडमिक के उतने ज़्यादा पढ़ने नहीं होते, एकेडमिक आप कुछ दिन पहले भी पढ़ के निकाल सकते हो, लेकिन रेस्ट ऑफ द जो, जो टाइम होता है जो हम लोग ऐसे ही मस्ती करके ख़राब कर देते हैं, तो उसमें आप यूटिलाइज़ करो। एक बार यूटिलाइज़ करो, फिर उसके बाद आपका जब एग्ज़ाम क्लियर हो जाएगा ना, तो ज़िंदगी भर के लिए आप मस्ती ही करते रहोगे। मस्ती इन द सेंस क्या होता है कि खाली घूमना फिरना नहीं, आपको सारे शौक, सारे ऐशो आराम सब कुछ मिल जाएंगे। UPSC क्लियर करने के बाद I don't think कि हमारे सोसाइटी में किसी सिविल सर्वेंट सिविल सर्वेंट से ज़्यादा किसी कभी किसी की भी रिस्पेक्ट होती है। रिस्पेक्ट सबकी होती है, बट एक जो औहदा होता है सिविल सर्वेंट का, उनका देखने का नज़रिया चाहे कोई भी हो हमारे सोसाइटी में, एक अलग तरीके से देखते हैं, है कि नहीं। और वही रिकग्निशंस आप लोग पाने के लिए आप लोग इस तरीके के एग्ज़ाम को यहाँ पे बहुत मेहनत कर रहे हो कि आप लोग इसको क्लियर कर सको, है कि नहीं, है ना? बिल्कुल। तो इनका भी मार्कशीट देखिए, काफ़ी अच्छा मार्क्स इनको भी आया है। वन हंड्रेड थर्टीन ये एसे में लेकर आइए, मतलब आप समझ सकते हो कि जितना अभी हम लोग देखे उनमें से सबसे कम है, मात्र वन वन हंड्रेड थर्टीन। लेकिन इसका इनका प्लस पॉइंट कहाँ था? इनका प्लस पॉइंट आप लोग देखिए, कि जी एस वन में था। जी एस वन में वन ट्वेंटी मार्क्स लेकर आई है G S two G S three में तो इनका अच्छा ही है। जी एस फोर में एथिक्स में भी इनका अच्छा था वन ट्वेंटी फोर है। लेकिन इनका ऑप्शनल बहुत शानदार था। ऑप्शनल में आप देखिए कि इनको मार्क्स बहुत अच्छे आए one sixty two and one fifty ठीक है? और इनका पर्सनैलिटी टेस्ट में भी अच्छा रहा वन सेवेंटी थ्री तो इनका आप लोग ओवरऑल देखिए कितना है वन थाउज़ेंड सिक्सटी एट मार्क्स है। 1068 मार्क्स जिसमें कि टीना दाबी टॉप कर गई थी और ये फाइव रैंक में है। यानी कि इनसे भी आगे जो चार रैंक थे, जिसमें सारे बॉयज़ हैं, उनके मार्क्स और भी ज़्यादा होंगे बट नो इशू मैं उनका, उनकी कुछ भी बात नहीं कर रही हूँ। मैं बात कर रही हूँ कि आप अपने टाइम को कैसे मैनेज कर सकते हो, आप अपने सिचुएशन को किस तरीके से यूटिलाइज़ कर सकते हो, आप अपने वीकनेसेस को किस तरीके से साइड में रखकर अपने जो स्ट्रेंथ है उस पर कैसे वर्कआउट कर सकते हो। ये सारी कुछ ऐसी बातें हैं जो कि आपको कहीं भी कोई भी नहीं बैरियर कर सकता, कोई भी नहीं रोक सकता। फाइन दूसरी कंडीशन देखते हैं। अगर आप लोग पुअर फैमिली से बिलोंग करते हो, गरीब फैमिली से बिलोंग करते हो, या फिर आप गाँव में रहते हो, जहाँ पे फैसिलिटी की बहुत कमी होती है, इंटरनेट भी ढंग से नहीं चलता, या फिर आप लोग को डे टू डे जो बेसिक एमिनिटीज़ होते हैं वो भी नहीं प्रोवाइड होते होंगे। उनके लिए, उन जैसी लड़कियों के लिए ये एक बहुत ही, ये कुमारी प्रियंका है, जो कि 2019 में इन्होंने पहले प्रयास में ही इस एग्ज़ाम को निकाल रखी है। ये उत्तराखंड की है और ये बताती है, इनके बारे में आप पढ़ोगे तो काफ़ी इंस्पायरिंग इनकी स्टोरी है कि इनको एग्ज़ाम देने के लिए भी काफ़ी लंबा ट्रैवल करना पड़ा था, क्योंकि इनके जहाँ पे भी ये रहती है, एक छोटे से गाँव में रहती है जहाँ पे कोई भी फैसिलिटी नहीं मिलता इनको, इंटरनेट की भी सुविधा नहीं होती है। ये काफ़ी दूर जो है पैदल चल के जाती थी अपने कॉलेज और साथ ही साथ बच्चों को पढ़ाती भी थी। वापस आकर ये घर में खाना वाना और घर का काम वगैरह सब करती थी। इनका हॉबी था खाना बनाना। तो ये कहती है कि वापस आकर जब ये बहुत सुबह निकलती थी और कॉलेज जाती थी, उसके बाद जो है वो पैदल चल के ही आती थी और आने जाने में इनका काफ़ी टाइम जाता था, लेकिन फिर भी घर आकर जो है ये थकती नहीं थी। घर में सारे बच्चों के लिए और घर में जितने भी लोग हैं उनके लिए खाना वाना बनाना, घर का जो रिस्पॉन्सिबिलिटी होता है वो सारा काम करते हुए ये खुद के लिए पढ़ाई भी करती थी। आप लोग सोच सकते हो कि अगर आप लोग पैदल चल लो थोड़ा दूर और पैदल चल के जो है वापस से अपने कॉलेज में पढ़ाई करके इतने लंबे समय तक वापस आप घर में आओ पैदल चल के, तो इतने में आपकी हालत ख़राब हो जाती है। और आप जो कहते हो कि मैं वर्किंग हूँ, टायर्ड हो जाता हूँ, टायर्ड हो जाती हूँ, मेरे पास काम नहीं होते हैं, मैं घर में इतना काम कर लेती हूँ कि मेरे पास समय नहीं होते पढ़ने के लिए, ये सारे ना बहानेबाजी है। मैं बस यही कहूँगी। अपने लिए आपको कैसे टाइम निकालना है इतने बिजी स्केड्यूल में, ये आपसे बेटर आपको कोई नहीं जानेगा और आपसे बेटर आपको कोई नहीं बताएगा। तो ये आपको करना है कि आप अपने अपने टाइम टेबल को कैसे फॉलो कर सकते हो। अगर आप किचन में खाना बनाते हो तो उस समय आप क्या कर सकते हो कि लेसन सुन लिया कीजिए, आप लोग कान में ईयरफोन लगाकर आप लोग लेसन सुन लिया कीजिए, राज्यसभा की डिबेट सुन लिया कीजिए, या फिर कुछ भी टॉपिक जिसमें कि आपका कंसेप्ट क्लियर नहीं है उस टॉपिक को आप लोग सुन लिया कीजिए, तो वो वो काम वो हो जाएगा।
पढ़ने के लिए बुक रीडिंग के लिए आप लोग को अलग से टाइम निकालनी ही होगी, राइटिंग के लिए आप लोग को अलग से टाइम निकालना ही होगा। तो ऐसा नहीं है कि 24 घंटे सिर्फ आप काम ही करते रहो, अपने लिए आप टाइम ज़रूर निकाल सकते हो किसी भी तरीके से एट एनी कॉस्ट। तो अगर जो भी लड़कियाँ गाँव में रहती हैं या फिर गरीब फैमिली से बिलोंग करती है तो आपके लिए ये बहुत ही अच्छी इंस्पिरेशन है। आपको अपना ज़रूर कहीं ना कहीं जो है, जो औकात है, एक तरीके से मैं यही कहूँगी कि अपने स्टैंडर्ड को चेंज करने के लिए आप बिल्कुल प्रयास कर सकते हो। आपके अंदर वो मोटिवेशन आना चाहिए, आपके अंदर वो इंस्पिरेशन आना चाहिए। इनके पास बुक की कमी होगी शायद, इनके पास सही इंटरनेट नहीं होगा कि जब मन करे, और ये जब जैसे आप लोग पढ़ते हो और आप लोगों को कोई भी टॉपिक अगर कंफ्यूज करता है तो आप तुरंत जो है यूट्यूब में देख लेते हो या फिर गूगल में सर्च कर लेते हो। मे बी इनके पास वो फैसिलिटी नहीं होगा, इनको बुक में ही पढ़ के या फिर कहीं ना कहीं जब ये बहुत दूर जागती थी वहाँ पर इनको इंटरनेट कनेक्शन मिलता था, तब जाकर ये सारी वीडियो को डाउनलोड करके वापस घर में आकर रात में देखती थी। तो आप सोच सकते हो कि ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो कि ऐसा काम करते हैं, तो आप भी ऐसा ज़रूर कर सकते हैं। अपने लिए जो है ना, गुस्सा करना, चिड़चिड़ाना, कंप्लेन करना, इन सारी चीज़ों को साइड कीजिए। अगर आपको कुछ बड़ा करना है ना तो आपको कुछ बड़ा सोचना भी पड़ेगा। बड़ा सोच रखिए तभी आप कुछ बड़ा कर सकते हैं। इसके अलावा मैं एक और बात करना चाहती हूँ कि अगर आप वर्किंग वीमेन हो, क्योंकि वर्किंग वीमेन की अपनी ही एक अलग प्रॉब्लम होती है कि टाइम इशू होता है, चाहे वो मेन हो या वीमेन हो, सबको टाइम इशू होता है। साथ ही अगर आपका लास्ट अटैम्प्ट है, ये है यहाँ पे नमिता शर्मा जिन्होंने 2018 में रैंक 145 हासिल की। ये इस अटेम्प्ट फर्स्ट से ही लगी हुई थी, छः अटेम्प्ट में, पाँच अटेम्प्ट में इनका कुछ नहीं हुआ। चौ पाँचवें अटेम्प्ट में ये थोड़े से मार्क्स के लिए रह गई थी, इंटरव्यू भी दी थी लेकिन ये थोड़े से मार्क्स के लिए रह गई थी, ये मेरिट लिस्ट में अपना नाम नहीं देख पाई। लेकिन फिर ये लास्ट अटेम्प्ट था, इन्होंने गिव अप कर दिया था। ये सोच रही थी कि अब इनसे ना हो पाएगा इसलिए ये गिव अप कर रही थी। बट इनके पेरेंट्स थे, इनके पापा थे कि इनको बोले कि एक लास्ट अटेम्प्ट बाकी है, देख के देखो क्या पता क्या हो जाए। तो वही चीज़ है, जो हार जाता है, अगर ये उसी समय हार जाती और कहती कि लास्ट अटेम्प्ट में नहीं दूंगी, मुझसे नहीं होगा, तो क्या ये आज के डेट में मैं हम लोग इनके बारे में डिस्कस कर रहे होते? नहीं कर रहे होते ना, बिल्कुल भी नहीं कर रहे होते। तो यही चीज़ है, हारना नहीं है। जब तक आपके पास अपॉर्चुनिटी है, जब तक आपके पास आप सक्षम हो, आपकी हाथ पैर दिमाग काम कर रहे हैं, तो बस आपको अपने लिए, अपने जुनून, अपने अपने पैशन के लिए आपको लड़ते रहना होगा। कहीं जिस समय आप थक गए ना, जिस समय आप गिव अप कर दिए, आप समझिए कि आप एक कॉमन लड़की की तरह आप काउंट हो जाओगे। सारी लड़कियां एक जगह, लेकिन आपको अपने पैशन के लिए लड़ना होगा और फाइट करना होगा और हट के एक मेहनत करना होगा, तभी आप यहाँ तक पहुँच सकते हो। तो लास्ट अटेम्प्ट भी आपका बचा है ना, तो आपको पैनिक नहीं करना है। लास्ट अटेम्प्ट को इतने शानदार तरीके से इस्तेमाल करना है ना कि बस वो यादगार बन जाए, है कि नहीं? तो इस तरीके से आप लोग प्रैक्टिस कीजिए, इस तरीके से अपने पढ़ाई को ध्यान दीजिए। अगर ये रोते रहेंगे आप कि मेरा दो अटेम्प्ट बाकी है, चार अटेम्प्ट बर्बाद हो गया, तो चार अटेम्प्ट तो बर्बाद हो गया, उसको तो कोई नहीं वापस ला सकता, और उसमें आप रोकर खाली आप अपना टाइम बर्बाद कर सकते हैं। मौका आपके पास अभी भी है, दो अटेम्प्ट है, एक अटेम्प्ट है, उसको कैसे शानदार तरीके से इस्तेमाल करना ये समझिए। इस कोविड के कारण मुझे लाखों मैसेज आए हैं, बहुत सारे मेल्स आए हैं लड़कियों की, इसलिए मैं इस तरीके का वीडियो यहाँ पे बना रही हूँ कि आप लोग यहाँ से इंस्पायर हो सके। मैं एक लड़की होने के नाते आप लोग की बेटर कंडीशन को समझ सकती हूँ। कोविड में ऐसा था कि एज इशू के कारण बहुत सारी लड़कियाँ जो है एग्ज़ाम नहीं दे पाई। बहुत सारी लड़कियों को प्रॉब्लम हुआ कि वो अपने रिसोर्सेज के साथ जो है अपने ससुराल, अपने मायके, अपने घर नहीं पहुँच पाई जहाँ भी वो पढ़ती थी। उनके पास बुक की कमी है, उनके पास इंटरनेट की कमी है। जम्मू एंड कश्मीर की बहुत सारी लड़कियाँ हैं, बहुत सारे लड़के भी हैं जम्मू एंड कश्मीर के जिनको प्रॉब्लम हुआ क्योंकि वहाँ पे एक साल से इंटरनेट कनेक्शन नहीं था। तो आप लोग समझ सकते हैं कि किस तरीके का वो लोग जो है परेशानी झेल रहे हैं। But apart from that all the things now the new normal is here और हम लोग जिस अब जी रहे हैं वो न्यू नॉर्मल है। फिर आपका प्रीलिम्स आने वाला है twenty seven of June two thousand twenty one तो उस पर फोकस कीजिए और सही तरीके से आप लोग लग जाइए। एक बार आप अपने जिद को, जिद बना लोगे ना कि आपको यूपीएससी क्लियर करना ही है या फिर कोई भी अगर आप फील्ड में हो, चाहे एथलीट हो, चाहे कहीं पे भी हो, आप लोग अपने फील्ड में एक्सेल करने का कोशिश कीजिए। जो भी आपने चूज़ किया है, जो भी आपने सोचा है, बस उस चीज़ को आप एक्सेल कीजिए। मैं बस इतना ही कहना चाहूँगी, सारी लड़कियों को मेरे तरफ से यही बात है कि आप लोग की क्या कमियाँ हैं और आप लोग में क्यों आप लोग एग्ज़ाम नहीं क्लियर कर पा रहे हो, ये मैं नहीं बता पाऊँगी। आप लोग जो मुझसे पूछते हो कि मैम प्लीज़ बताइए, मैं नहीं बता पाऊँगी आप लोग को। मैं क्या, आप लोग को कोई भी नहीं बता पाएगा। ये आप लोग को खुद ही यहाँ पे देखना होगा, खुद ही एनालाइज करना होगा। मैं सिर्फ आपको एक सही डायरेक्शन दे सकती हूँ, एक कॉमन जो स्ट्रैटेजी होता है वो बता सकती हूँ कि करंट अफेयर्स पढ़िए, बेसिक बुक पढ़िए, जो क्योंकि यही सारी चीज़ें आपको पढ़नी है। सिलेबस उठाइए यूपीएससी मेंस का, उसकी एक एक वर्ड जो है ना उस उसके बारे में पूरा डिटेल रिसर्च कीजिए। एक एक वर्ड नहीं छूटना चाहिए, जी एस वन से लेकर G S four plus your optional कुछ भी नहीं छूटना चाहिए। जब आप पूरे सिलेबस को कंप्लीट कर लोगे तो फिर आपको कोई नहीं रोक सकता। मैं बस इतना ही कहूँगी। और कंप्लीट भी नहीं करना है, मल्टीपल रिवीजन करना है, तभी आपको याद भी रहेगी, क्योंकि इतने सारी चीज़ पढ़ना है तो फिर आप एक बार पढ़ के कैसे याद रखोगे, ऑब्वियस है। बहुत बच्चों की ये कंप्लेन होती है कि मैं भूल जाती हूँ, भूल जाता हूँ। ये एक नेचुरल साइकिल है भूलने की। अगर आप नहीं भूलोगे तो आप पागल हो जाओगे, है कि नहीं? <laughs> ब्रेन के बारे में अगर आप स्टडी करोगे तो आपको बहुत अच्छी चीज़ पता चलेगा कि हमारे ब्रेन में ना, यानी कि आप जो एक दिन में पढ़ते हो हंड्रेड परसेंट जो अपने ब्रेन में आप फीड अप करते हो, तो नेक्स्ट डे क्या होता है ना कि इसके सेवेंटी परसेंट हम लोग भूल जाते हैं, सिर्फ बात क्या रह जाता है हमारे दिमाग में थर्टी परसेंट। अगर ये हंड्रेड परसेंट आप सोचो कि वन डे फर्स्ट में हमारे दिमाग में हंड्रेड परसेंट फिल हो गया, डे सेकंड में हमने हंड्रेड परसेंट फिल कर दिया, डे थर्ड में हम लोग हंड्रेड परसेंट फिल कर दिए, तो आपको क्या नहीं लगता कि हमारा दिमाग हैंग कर जाएगा? Just like mobile, just like gadget hang करते हैं ना वो सब, क्योंकि उसमें ऑटोमेटिक डिलीट नहीं होते, ऑटोमेटिक जो है इस तरीके से नहीं भूलने की रहती है गैजेट में, इसलिए गैजेट हैंग करते हैं, हमारे माइंड हैंग नहीं करते। हमारे माइंड तभी हैंग करते हैं जब हम लोग इनको हैंग कराते हैं और जब इसको ओवरलोड कराते हैं, और जब हम लोग सोते ही नहीं हैं। चौबीस घंटे में चौबीस घंटे कम नहीं होते। आप लोग अगर चौबीस घंटे में से छः घंटे सात घंटे अगर सोने के लिए निकाल दो तो फिर आपका माइंड जो है ना इस तरीके से सारी चीज़ों को मगअप करने में काफ़ी ज़्यादा रिफ्रेश हो जाता है। तो इसलिए मैं कहती हूँ कि हंड्रेड परसेंट अगर आप एक दिन में पढ़ रहे हो तो इसका याद रखना कि नेक्स्ट डे आपको सिर्फ इसका थर्टी परसेंट ही याद होगा, बाकी आप भूल चुके होंगे।
फिर आपको क्या करना है, रिवाइज़ करना है। रिवाइज़ करने से क्या होगा कि आपका जो है यहाँ पे थर्टी परसेंट और ऐड ऑन होगा। फिर आपको रिवाइज़ करना है, फिर शायद ट्वेंटी परसेंट ऐड ऑन हो, और बाकी का आप लोग देखो कि ट्वेंटी परसेंट फिर लास्ट टाइम जो रिवाइज़ करना है वो, तब जाकर आपको किसी भी चीज़ के बारे में याद होता है, हंड्रेड परसेंट आपके माइंड में जो है वो एक सेट हो जाता है, एक डेटाबेस में आपका स्टोर होने लगता है, ठीक है। तो इस तरीके से इस किसी भी चीज़ से घबराइए मत, घबरा जाइएगा, डर जाइएगा तो फिर आप ज़िंदगी में कुछ नहीं कर पाइएगा। तो मैं बस एक ही चीज़ कहूँगी कि आपकी जो भी क्वेरीज़ है, जो भी प्रॉब्लम है, जो भी तरीके की आपको परेशानी है, जिस भी सिचुएशन में है, आप लोग निकल सकते हो वहाँ से। बस आपको ज़रूरत है कि आप लोग मिनिमम रिसोर्सेज, जितनी भी रिसोर्सेज है, these are not the issues, इसको आप लोग खुद इश्यूज़ बनाते हो कि मेरे पास सन, अ, मेरे पास एसी नहीं है, मैं एसी में नहीं पढ़ के बै-, पढ़ती हूँ, मेरे पास बुक्स नहीं है, मुझे बुक्स नहीं मिलता, मुझे, मेरे पास इंटरनेट नहीं है, मेरे पास ये नहीं है, वो नहीं है, पता नहीं क्या क्या नहीं है। लेकिन क्या है आपके पास, कभी ये आपने का-, काउंट किया बैठ के कि आपके पास क्या है, और जो है उसी में आप जो है बहुत एक्सेल कर सकते हो। बस ये चीज़ याद रखिएगा। चलिए आज के लिए बस इतने ही रखते हैं। मुझे लगता है कि काफ़ी डाउट्स आप लोग के लिए क्लियर होगी, थोड़ा बहुत तो मोटिवेट ज़रूर हुए होंगे। अगर अच्छा लगा है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। अगर इस तरीके के और भी क्वेरीज है आप लोग की तो ज़रूर लिखिए। मैं बहुत सारे क्वेश्चंस को कलेक्ट की हूँ और इसी तरीके से कुछ कुछ दिनों में मैं आपसे ज़रूर बात करते रहूँगी, क्योंकि सिर्फ पढ़ना ही एक नहीं होता है, एक मोरल आपको बूस्ट करना भी ज़रूरी है। और मैं ये चीज़ समझी हूँ, जब 2019 का पेपर आप लोग देख कर आए हो तो काफ़ी बच्चे काफ़ी ज़्यादा हताश हैं। तो इसलिए मुझे ऐसा लगता है कि मैं सिर्फ यहाँ पे करंट अफेयर्स और आप लोग को जो स्टैटिक पोर्शन पढ़ाते रहूँगी तो इससे आप लोग का ज़्यादा कुछ नहीं, अ, फ़ायदा करने वाला। एक साइड बाय साइड मैं आपसे बात भी करते रहूँगी, कुछ मोरल टॉक्स भी हम लोग करते रहेंगे, कुछ आपको आपकी जो परेशानी है उसकी कुछ ना कुछ मैं वन परसेंट टू परसेंट जो भी मैं आपको हेल्प कर पाऊँ ज़रूर करने का कोशिश करूँगी। और अगर आप लोग को भी कुछ और बातें हैं तो ज़रूर मेरे साथ इसी तरीके से शेयर कीजिए। आप लोग जब अपनी प्रॉब्लम मेरे साथ शेयर करते हो मुझे बहुत अच्छा लगता है। मुझे इसलिए अच्छा लगता है क्योंकि, अ, जैसे मैं आपसे कनेक्टिविटी फ़ील कर पाती हूँ, आप भी मुझसे उसी तरीके का अपनापन फील करते हो, तभी आप मेरे बारे में मेरे पास अपनी प्रॉब्लम लेकर आते हो। लेकिन थोड़ी सी मैं सॉरी इसलिए कहना चाहूँगी कि मैं हर किसी को रिप्लाई नहीं कर पाती हूँ टाइम पे, जिसको भी जितना भी हो पाता है मैं ज़रूर अपने हिसाब से कर पाती हूँ, क्योंकि मैं भी एक लड़की हूँ और मेरे पास भी जो है मैं भी वर्किंग हूँ, मुझे भी घर संभालना होता है और बहुत सारी चीज़ें करनी होती है। तो इसी तरीके से हम लोग बात करते रहेंगे। और भी आप लोग को कोई भी तरीके की क्वेरीज होगी तो आप लोग ज़रूर नीचे नोट अ, मुझे कमेंट कीजिएगा, फिर हम लोग नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। और अगर आप लोग को और भी अच्छे तरीके से तैयारी करनी है तो रिसोर्स पॉइंट का पार्ट बन सकते हैं आप लोग इसको सब्सक्राइब करके, और प्लेलिस्ट में आकर आप लोग देख सकते हो। आप लोग को जिस भी मंथ की यहाँ पे मैगजीन की डिस्कशन चाहिए, क्वेश्चन सॉल्व करनी है या फिर स्टैटिक पोर्शन भी आप लोगों को बहुत सारे यहाँ पे देखने को मिलेंगे। और भी दिनों में मैं और भी चीज़ों को लेकर आने वाली हूँ, काफ़ी हम लोग और भी चीज़ें पढ़ेंगे जो भी छूटा है, जैसे हमारी हिस्ट्री अभी बाकी है, हमारी पॉलिटी बाकी है, ज्योग्राफी भी स्टार्ट करूँगी, इकॉनमी भी आपका स्टार्ट होगा। तो काफ़ी प्लान कर रखी हूँ मैं आप लोग के लिए, तो इसी तरीके से आप लोग पढ़ते रहिए। डेली आप लोग को चार बजे, अ, करंट अफेयर्स की वीडियो मिल ही जाती है, तो उसको देखना ना भूलें। फाइन, तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you.